बहु की माँ। कमलावती को अपनी बहू में कभी कोई खासियत नहीं दिखती।
हे भगवान, न जाने कौन से कर्मों का फल है जो ऐसी नालायक बहू आ गई है। न देखने लायक ना सुनने लायक। अरे बहू, मंदिर जा रही हूँ मैं, आरती के बाद आऊंगी।
माँ जी, ये पूजा की थाली तैयार कर दी थी, साथ ले जाइए।
अरे हाँ, भूल ही गई थी मैं इसे, चलो ठीक है।
कमलावती मंदिर जाती है जहां उनकी सहेलियां।
अरे कमलावती, क्या बात है, साड़ी में स्टार्च लगाकर कहाँ जा रही हो? अरे आती हूँ अभी पूजा करके, मंडली में फिर आरती गाएंगे, बाद में बताती हूँ।
कमलावती पूजा करके सहेलियों के पास आती है।
हाँ तो क्या बोल रही थी? अरे बहू ने ना बुरा हाल कर रखा है, पूजा की थाली लेकर तो ऐसे आई जैसे पता नहीं कितना छप्पन सामान रख दिया हो। आज तो माचिस ही रखना भूल गई। अब बताओ दिया किससे जलाऊं मैं?
<laughs> अपनी जबान से ही जला लेती, इतना तो आग उगलती हो तुम बहू के खिलाफ।
हैं? क्या बोली, बताऊं अभी?
अरे ना ना, मजाक कर रही थी मैं। वैसे आज क्या हुआ उसे?
अरे क्या बताऊं बहन, आ गई सुबह सुबह सामने चाय की प्याली लेकर। एक तो सौ दफा बोला है, उठ के ही सामने खड़ी ना हुआ कर, शक्ल देख लेती हूँ तो पूरा दिन खराब निकलता है।
हम्म, तो क्या बुरा हुआ आज? बहू की शक्ल देख ली है ना उठने के बाद। तभी वहां एक अमीर आदमी आता है और कमलावती से कहता है,
माँ, मैं राकेश, याद है बचपन में आपने मुझे कैसे पढ़ाई में मदद की थी? आज मैं बड़ा आदमी बन गया हूँ। आपको ढूंढते हुए घर गया था तो आपकी बड़ी ही संस्कारी सी बहू ने बताया कि आप मंदिर में मिलेंगी। ये लीजिए, मेरी तरफ से ये आपके लिए छोटा सा उपहार, ये सोने का हार स्वीकार कीजिए। मेरी विदेश की फ्लाइट है, फिर मिलेंगे। हाय रे, ये राकेश था, अरे कितना बड़ा हो गया। वैसे न जाने किसका मुंह देखकर उठी सोने का हार मिल गया।
अरे यार, आज तो तेरी किस्मत किसी परियों वाली फिल्म की तरह निकली। खड़े खड़े लाखों का हार मिल गया। और रहा सवाल कि इसका मुंह देकर उठी थी, तो याद तो होगा ही। अभी थोड़ी देर पहले ही तो तू बोल रही थी ना कि बहू का चेहरा देख लिया था। लगता है तेरी बहू का चेहरा तेरे लिए लक्की है। <laughs> मंदिर के बाद कमलावती घर पहुंचती है। सासू माँ, आपको ढूंढते कोई आए थे, मुझे एक सोने का हार दे रहे थे कि मैं आपको दे दूं, लेकिन मैंने नहीं लिया। मैंने उन्हें मंदिर भेज दिया था। क्या वो आपसे मिले?
सास को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है।
अच्छा, तो बड़ा अच्छा नेक काम कर दिया जो तूने हार नहीं लिया। अगर राकेश को मैं ना मिलती तो क्या होता? चला गया होता ना सोने का हार हाथ से। अरे वो तो अच्छा है कि मैं मिल गई।
तभी उसे याद आता है कि राकेश बोल रहा था कि घर में उसकी संस्कारी बहू थी।
हम्म, लगता है वो इसकी तारीफ कर रहा होगा कि ये लड़की लालची नहीं निकली।
ये लीजिए माँ, खाना खा लीजिए, मैंने आपके लिए छाछ भी मंगा ली थी।
अरे तो कौन सा एहसान कर दिया, गर्मी में आदमी काफी तो पिएगा नहीं ना बहू। वैसे भी आज मैं तुझसे उलझूंगी नहीं, आज मेरा दिन अच्छा है। अरे आज तो मुझे सोने का हार मिला है।
बहू बेचारी सास की बात का कभी बुरा नहीं मानती, लेकिन एक दिन, माँ जी, मेरी माँ कुछ दिनों के लिए हमारे साथ रहने आ रही हैं।
अरे क्यों भला, यहाँ क्या मैंने धर्मशाला खोली है जो मेरे घर में आ रही है?
बहू को गुस्सा आ जाता है। वो गुस्से से घर से बाहर निकल जाती है, जहां उसे उसकी माँ आती दिखती है।
अरे कहाँ जा रही थी बेटी? मैंने कहा तो था कि मैं तेरे पास रहने आऊंगी।
माँ, मेरी सास ने कहा है कि ये घर कोई धर्मशाला नहीं है, तो मैं भी अब इस घर में नहीं रहूंगी जहां तेरी इज्जत ना हो।
अरे देख बेटी, वैसे तो माँ बाप यही कहते हैं कि तू खुश रहे अपने ससुराल में, यही बहुत है। लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूंगी, क्योंकि तेरी सास जैसी भी हो, तूने हमेशा उसका साथ दिया, मान सम्मान इज्जत दी। लेकिन जहाँ तेरे मायके का मान नहीं रखा जाता वहाँ रहना ठीक नहीं। चल बेटा मेरे साथ।
बहु की माँ अपनी बेटी को लेकर घर चली जाती है।
अरे क्या बात है, बहू अब तक घर नहीं आई। ये बहू भी ना सबसे लापरवाह है, इसे ये नहीं पता कि वक्त पर घर आओ, खाना बनाओ, खिलाओ और तुम भी खाओ। इसके सिवाय जीवन में दूसरा कोई काम होना भी तो नहीं चाहिए।
तभी वहां बेटा आ जाता है।
माँ जल्दी से बता क्या खाना है, मैं बना देता हूँ। तेरी बहू तो गई अब। हैं? कैसी बात कर रहा है, कहाँ गई और तुझे कैसे पता? माँ आज उसकी माँ को तूने घर में आने से मना कर दिया था ना, तो वो घर छोड़कर चली गई। बोल रही थी कि जिस घर में उसके अपनों की कद्र नहीं है वो वहां नहीं रहेगी।
अरे अपनों की कद्र बेटी के ससुराल में कौन सी माँ आकर रहती है, हैं?
माँ आज के समय में ये सब कौन मानता है, और नानी भी तो कितने साल हमारे साथ ही रहती थी।
अरे तू तो है ही जोरू का गुलाम, तुझसे तो कुछ भी कहना बेकार है। सास अगली सुबह उठती है, खुद किचन में जाकर चाय बनाती है और बेटे के लिए नाश्ता, खाना, फिर नहा धोकर तैयार होकर मंदिर जाती है।
हे भगवान, मैं तो आपको चढ़ाने के लिए कुमकुम और फूल लाना ही भूल गई। ओह, अगरबत्ती भी नहीं है। पता नहीं बहू ये सब कैसे रख देती थी, कभी भूलती नहीं थी।
पूजा के बाद सास की सहेलियां उसे घेर लेती है। बहुत परेशान सी दिख रही हो, सब ठीक तो है ना?
हाँ हाँ, सब ठीक है, बस बहू घर छोड़कर चली गई है। अब सारा काम मेरे जिम्मे आ गया है। वैसे काम से मैं डरती नहीं हूँ। आजकल की लड़कियां जो दो लोगों का खाना बनाने में भी थक जाती है, मैं तो पचास लोगों का खाना चुटकी में बना दूं।
चल अच्छा है ना। वैसे बात क्या हो गई थी?
अरे कुछ नहीं, बोल रही थी कि दो दिनों के लिए उसकी माँ आ रही है रहने के लिए, तो मैंने तो साफ साफ बोल दिया, धर्मशाला नहीं है ये जो किसी को भी शरण दे दे।
ये तो तूने बड़ा गलत किया। माता पिता बच्चों के पास ही तो जाते हैं ना मुश्किल के वक्त।
अरे चल, बेटी के घर जाने से तो अच्छा है कि भगवान के घर ही चले जाओ। पता नहीं कैसी माँ है जो बेटी के घर आकर रहना चाहती है, वो भी दो दिन।
अरे अब तो बहू की शक्ल देखकर उठना भी नहीं हो रहा होगा, तो दिन भी तो अच्छे ही जाएंगे, क्यों?
हाँ वो तो है ही, मनहूस की शक्ल देख लेती थी, सारा दिन खराब हो जाता था। आज तो उठते ही शीशा देखा है मैंने।
ये बोलती ही जैसे ही वो मुड़ती है, सामने से आ रही गाय उसे जोर से टक्कर मारती है और कमलावती का घुटना टूट जाता है।
माँ, अब कैसे काम होगा? तू बिस्तर में, मैं ऑफिस में, कौन रखेगा तेरा ख्याल?
तभी दरवाजे में कमलावती की बेटी आ जाती है। मैं माँ को अपने ससुराल ले जाऊंगी और वहां उनका ख्याल रखूंगी।
<laughs> अरे जीती रह बेटी, देखा मुसीबत के वक्त बेटियां ही काम आती है।
तो फिर माँ, आप कैसे भूल गई कि भाभी भी तो किसी की बेटी है।
मैं समझ गई बेटा, भगवान हर किसी को राह जरूर दिखाता है।